Hi students, welcome to Shortcut. Uh, in this video today we will be finding out the difference between interrogative pronouns and interrogative adjectives. जैसे कि आप जानते हैं कि ये दोनों ही टॉपिक ऐसे हैं जो कि काफ़ी कंफ्यूज करते हैं बच्चों को कि INTERROGATIVE ADJECTIVE है या फिर INTERROGATIVE PRONOUN है, तो ये फाइंड आउट करना बड़ा डिफिकल्ट रहता है। तो देखा जाए तो ENGLISH लैंग्वेज के अंदर कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनको हम ADJECTIVE की तरह भी यूज़ करते हैं और PRONOUN की तरह भी यूज़ करते हैं। यानी कि जब कंस्ट्रक्शन करते हैं हम सेंटेंस की तो उसमें काफ़ी बार हमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है कि ये जो वर्ड है इसको PRONOUN की तरह यूज़ किया गया है या ADJECTIVE की तरह। तो यहाँ पर हम डिफरेंस देखेंगे INTERROGATIVE प्रोनाउंस और INTERROGATIVE एडजेक्टिव्स के बीच में। तो यही हम डिफरेंस यहाँ पर देखने वाले हैं। Now both interrogative pronouns and interrogative adjectives are used to form questions. आपको पता है INTERROGATIVE ऑब्जेक्ट प्रोनाउंस की बात करें या फिर ऑब्जेक्टिव एडजेक्टिव्स की बात करें तो आपको पता है कि what, where, when, who, whom etcetera ऐसे जो वर्ड्स हैं जो कि इंटेरोगेशन शो करते हैं यानी कि क्वेश्चन पूछते हैं, उनका उपयोग जब किया जाता है तो कुछ जगहों पर वो PRONOUN की तरह प्रयोग में आते हैं और कुछ जगहों पर वो INTERROGATIVE ADJECTIVE की तरह यूज यूज में आते हैं। तो अब इनके बीच में डिफरेंस जो है वो काफ़ी बच्चे कंफ्यूज होते हैं। तो चलिए यहाँ पर इसी को हम सॉल्व करने के लिए वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। INTERROGATIVE एडजेक्टिव्स की पहले बात करते हैं। तो an interrogative adjective is used with a noun. Interrogative adjective जो होता है वो हमेशा नाउन के साथ यूज होता है। आपको पता है जैसे ADJECTIVE की डेफिनेशन क्या रहती है, हम जानते हैं कि ADJECTIVE जो है वो नाउन की विशेषता बताता है। तो उसी प्रकार यहाँ पर जो INTERROGATIVE ADJECTIVE है वो हमेशा ही नाउन के साथ यूज होता है। तो आपको पता है ADJECTIVE कौन से होते हैं, INTERROGATIVE एडजेक्टिव्स वो होते हैं जैसे कि हमने यहाँ पर लिया है अपना what, which, whose, when, where etcetera, ये सब इंटेरोगेशन शो करते हैं, तो इसको इनको हम बोलते हैं INTERROGATIVE वर्ड्स ऑल्सो। और ये जो शब्द हैं इनका उपयोग अगर हम नाउन के साथ करते हैं तो इसको हम INTERROGATIVE ADJECTIVE गिनते हैं। कब? जब इनका उपयोग नाउन के साथ होता है। कैसे? जैसे कि एग्जांपल आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन के ऊपर, which which shoes are you going to wear, which shoes. आप देखिए ये तीनों जो हम यहाँ अंडरलाइन किया मैंने, ये तीनों जो हैं ये इंटेरोगेशन शो करते हैं, यानी कि इंटेरोगेशन के लिए हम ये वर्ड यूज़ करते हैं what, which, whose etcetera. और अगर इस सेंटेंस के हम अंदर हम देखें तो ये है नाउन, फिल्म, और वैसे ही शूज़ भी नाउन है और बैग भी एक नाउन है, तो ये तीनों नाउन्स हैं। तो जब ये जो INTERROGATIVE एडजेक्टिव्स हैं ये नाउन के साथ यूज होते हैं, यानी कि नाउन से पहले यूज हों, यानी कि नाउन के साथ हम कह सकते हैं, तब हम कह सकते हैं कि ये जो वर्ड्स हैं ये INTERROGATIVE ADJECTIVE का रोल निभा रहे हैं।
ठीक है, INTERROGATIVE ADJECTIVE का रोल ये तब निभाएँगे जब इनका उपयोग नाउन के साथ होगा। तो यही चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि ADJECTIVE ये तब बनेंगे। तो इस तरह जो भी वर्ड्स रहते हैं जब उनका उपयोग अगर किसी भी नाउन से पहले हो तो वहाँ पर हम देखेंगे कि INTERROGATIVE ADJECTIVE के रूप में इनका उपयोग किया गया। तो ऐसे सेंटेंसेस के अंदर आपको अगर पूछा जाए क्वेश्चन में कि INTERROGATIVE ADJECTIVE फाइंड करिए, तो यहाँ पर जो ये सेंटेंसेस हैं इन सब के अंदर ये जो वर्ड्स हैं ये INTERROGATIVE ADJECTIVE का रोल रोल निभा रहे हैं। क्यों? क्योंकि इनके इनका उपयोग नाउन से पहले हुआ है। अब हम चलते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ, वो है INTERROGATIVE PRONOUN. तो INTERROGATIVE ADJECTIVE हमने देख लिया, ठीक है। INTERROGATIVE ADJECTIVE में वो नाउन से संबंधित है, यानी कि नाउन के पास उनका यूज हो रहा है, नाउन के लिए उनका यूज हो रहा है। लेकिन इसके opposite an interrogative pronoun stands in place of a noun. Interrogative pronoun जो रहता है वो नाउन की जगह पर रहता है, यानी कि जो नाउन हमने यहाँ यूज किया है उसकी जगह पर INTERROGATIVE PRONOUN रहेगा। एग्जाम्पल देख लेते हैं, चलिए। Who ate the cake, तो पहला एग्जाम्पल है आपका who ate the cake. अब आप, आप यहाँ पर देख रखें कि who ate the cake, यानी कि यहाँ पर हु के साथ जैसे कि ADJECTIVE होना चाहिए, अगर हमें अगर इसको INTERROGATIVE ADJECTIVE बताना है तो इसके साथ ADJECTIVE होना चाहिए, नाउन होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर नाउन नहीं है। Who ate the cake, तो केक लास्ट में है। Whom shall we speak to, whom shall we speak to, तो यहाँ पर भी आप देखिए कि नाउन नहीं है। यहाँ पर देखिए आप हुज वॉज स्टोलन, यहाँ पर बीच में लीजिए whose pen was stolen etcetera, तो ये सेंटेंस मीनिंगफुल बन जाएगा। हुज पेन वॉज स्टोलन, तो ये जो पेन है ये एक नाउन है, तो अगर यहाँ पर पेन लग जाता है हुज के साथ तो ये INTERROGATIVE ADJECTIVE बन जाएगा, लेकिन अगर यहाँ पर पेन नहीं है तो ये कहलाएगा INTERROGATIVE PRONOUN. तो ये दोनों में डिफरेंस आप देखिए कि अगर नाउन साथ में है तो ये बन जाएगा interrogative adjective. Which is prettier, अब यहाँ देखिए यहाँ भी नाउन का उपयोग नहीं है। What does she want, यहाँ भी हमारे जो व्हाट के साथ नाउन नहीं है। तो कुल मिला के इन दोनों के अंदर जो बेस्ट डिफरेंस ढूँढने का तरीका मैं आपको लास्ट में यही बता देता हूँ कि अगर आपको ये जो वर्ड्स हैं who, whom, whose, which, what etcetera, इनके साथ अगर नाउन मिल जाए तो आँखें बंद करके उसमें लिख दीजिए INTERROGATIVE ADJECTIVE, और अगर उसके ऑपोजिट रहे यानी कि वहाँ पर नाउन नहीं हो then it is interrogative pronoun. तो चलिए इसके कुछ और एग्जांपल्स देख लेते हैं हम नीचे।
तो यहाँ पर आप एग्जांपल्स देख रहे हैं पहले INTERROGATIVE एडजेक्टिव्स के। तो देखिए विच बुक इज़ योर्स, तो यहाँ पर बुक का उपयोग यूज हुआ है नाउन के तौर पे विच के साथ। What colour, colour is also a noun जो कि व्हाट के साथ हुआ है। हुज कोट इज दैट, तो हुज के साथ coat, coat is also noun. तो जब नाउन का उपयोग होता है दिस इज नाउन, तो अगर नाउन का यूज यहाँ पर होता है साथ में then we call it interrogative adjective. दूसरे जो एग्जाम्पल्स हैं वो देखते हैं INTERROGATIVE PRONOUNS के। विच इज़ योर बुक, अब यहाँ पर देखिए सेम ही है लेकिन विच बुक था पहले हमारा, यहाँ पर देखिए विच बुक इज़ योर्स था, लेकिन अगर इसको हम दूसरे तरीके से लिखेंगे यानी कि विच इज़ योर बुक, तो यहाँ पर बुक जो है नाउन है वो पीछे चला गया है, इसके साथ नहीं है। वैसे ही व्हाट के साथ टास्क होना चाहिए लेकिन टास्क यहाँ नहीं है। What who do you want to win the game, देखिए यहाँ भी हु के साथ नाउन नहीं है। What is the colour of your hair, यहाँ भी नाउन नहीं है। What are you doing this weekend, यहाँ भी नाउन नहीं है। तो यानी कि अगर व्हाट के साथ, तो वी कैन कंक्लूड दैट अगर व्हाट, व्हेन, हु एटसेट्रा के साथ नाउन होगा, क्या होगा, नाउन, तो सीधा सीधा हम यहाँ पर लगा सकते हैं if it is used with noun then it is interrogative adjective. And अगर व्हाट के साथ, यानी कि समझिए कि अगर इसी के साथ नाउन नहीं है, if there is no noun then we can say that there is interrogative pronoun. So that's all. Hopefully आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। Till then good bye, thanks for watching.